इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मोकामा से बाहुबली विधायक Anant Singh को लेकर है। Anant Singh की विधायकी समाप्त हो गई है। इसके साथ ही मोकामा में आप सभी को एक बार फिर से उपचुनाव होता हुआ नजर आएगा। बिहार में पहले ही तीन उपचुनाव हो चुके हैं, उसके बाद यह चौथा उपचुनाव होने जा रहा है। दरअसल एमपी MLA कोर्ट में सजा का ऐलान होने के बाद से ही उनकी विधायकी पर खतरा मंडराने लगा था, तलवारें लटक गई थी, उनकी विधायकी जाने की बातें पहले से ही कही जा रही थी। लेकिन अब जब चूंकि इक्कीस जून को उस पर सुनवाई करते हुए सजा का ऐलान कर दिया गया है, तो अब उसको लेकर औपचारिक ऐलान भी कर दिया गया है कि उनकी विधायकी रद्द कर दी गई है। इसको लेकर के आज कह लीजिए कि आज सुबह सुबह यह खबर आई कि जिस तरीके से जेल में बंद Anant Singh के घर से पहले ए के फोर्टी सेवन राइफल और हैंड ग्रेनेड जैसे आर्म्स बरामद किए गए थे। इसके बाद उनके खिलाफ संगीन धाराओं में कई मामले दर्ज थे। Anant Singh चूंकि मोकामा से विधायक थे, इसलिए उनसे जुड़ा केस भी एमपी MLA कोर्ट में ही ट्रांसफर कर दिया गया था। बाद में उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। Anant Singh के खिलाफ उसी वक्त से यह मामला चल रहा था। आपको बताते चले कि Anant Singh के खिलाफ सजा का ऐलान लगभग दस साल की कैद की सजा सुना दी गई है और इसी के साथ बाहुबली विधायक Anant Singh की विधायकी भी समाप्त हो गई है। बिहार विधानसभा की ओर से अब औपचारिक तौर पर इसको लेकर ऐलान कर दिया गया है, सूचना दे दी गई है। तो अब छह महीने के अंदर अंदर मोकामा में आप सभी को एक बार फिर से उपचुनाव होता हुआ नजर आएगा। हालांकि पिछले तीन वर्षों से Anant Singh अब भी बेऊर जेल में ही बंद हैं और अभी भी बेऊर जेल में ही हैं। ब-, उनके खिलाफ कई संगीन मामले दर्ज किए गए थे। उसके बाद, अ, उनके खिलाफ ए के फोर्टी सेवन हैंड ग्रेनेड जैसे आर्म्स के मामले भी चलाए जा रहे थे। कुल मामलों को अगर देख लिया जाए तो एक तरफ से कुल मिलाकर, अ, पुलिस प्रशासन के तरफ से कुल बारह पुलिस वाले को गवाह बनाया गया था। वहीं Anant Singh के तरफ से कुल तैंतीस लोगों ने गवाही दी थी। तमाम सुनवाई के बाद फैसले ने, अ, कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और उसमें दस साल की सजा बाहुबली विधायक Anant Singh को सुना दिया, जिसके बाद से यह लगातार चर्चा चलाई जा रही थी कि अब Anant Singh की इतने सालों की सजा होने के बाद विधायकी जाना लगभग तय है और अब विधानसभा के तरफ से उसको लेकर के औपचारिक ऐलान भी कर दिया गया है। इससे जुड़ी और कोई बड़ी खबर हमारे पास आएगी, हम जरूर लेकर आपको, अ, पहुंचाएंगे। बड़ी अपडेट रहेगी, हम जरूर आप तक बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप जरा जान लीजिए कि अगर किसी भी मामले की सुनवाई करते हुए किसी जनप्रतिनिधि के खिलाफ अगर दो साल से ज़्यादा का, अ, सज़ा सुनाया जाता है, ऐसे में उसका जो पद रहेगा वो समाप्त कर दिया जाता है, ऐसा प्रावधान बनाया गया है। तो Anant Singh को लेकर के इसी प्रावधान के अंतर्गत इनकी विधायकी रद्द की गई है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे की खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।